हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Medical Gyan में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे हर्निया के बारे में, जो कि बहुत ही कॉमन बीमारी है आज के टाइम में देखी जाए तो। तो दोस्तों इस वीडियो में हम कवर करेंगे हर्निया के प्रकार क्या हैं, सिम्टम उनके लक्षण क्या है हर्निया के, ट्रीटमेंट क्या है हर्निया का, प्रिवेंशन कैसे हो सकता है हर्निया का, और हर्निया कितना गंभीर है, क्या ये जानलेवा भी है या फिर हर्निया अधिक समस्याएँ भी पैदा कर सकता है क्या। तो इन सभी सवालों के जवाब दोस्तों हम इस वीडियो में देने की कोशिश करेंगे, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले देख लेते हैं Types of Hernia. दोस्तों पहला टाइप जो है, इसमें हमने देखे जो तीन मेन कॉमन जो हर्नियाज होते हैं जो ज़्यादातर लोगों में देखने को मिलते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। पहला है इंग्वाइनल हर्निया, दूसरा है अम्बिलिकल हर्निया और तीसरा है एपिगैस्ट्रिक हर्निया। तो तीनों की देखेंगे कहाँ पे लोकेशन होती है, कैसे ये होते हैं और इसमें क्या प्रोसेस होता है। तो दोस्तों बेसिकली अगर हम सिम्टम देखें हर्निया के, तो अभी तक कुछ ऐसे सिम्टम एक आध केस को छोड़ के ऐसा नहीं मिलता। ज़्यादातर इसमें जो कॉमन सिम्टम होते हैं वो या तो इस एरिया में स्वेलिंग आ जाता है, जहाँ पे आपको हर्निया होता है वहाँ पे एक गांठ टाइप का अलग से दिखने लग जाता है, या फिर दूसरा सिम्टम क्या होता है दोस्तों, उस एरिया में आपको हल्का हल्का पेन भी कभी-कभी फील होता है। तो ये बेसिकली दो ही हैं। अगर बहुत ज़्यादा सीवियरिटी है तो आपको, अ, जैसे खाना डाइजेस्ट नहीं होगा, वोमिटिंग वगैरह लगेगा, अनकंफर्टेबल रहेगा, इरिटेशन वगैरह रहेगी, आप कभी भी कफ करेंगे तो उस टाइम में आपको पेन फील होगा। तो दोस्तों ये कुछ कंडीशंस हैं जो कि हर्निया के केसेस में देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले हर्निया डिस्कस करते हैं, इंग्वाइनल हर्निया। तो सबसे पहले इंग्वाइनल हर्निया के बारे में पढ़ेंगे। इस केस में क्या होता है दोस्तों, an inguinal hernia is a bulging of content of the abdomen through a weak area in the lower abdominal wall. जो एब्डोमेन का जो कंटेंट होता है, एब्डोमिनल में क्या, जैसे पेट में क्या क्या ऑर्गन्स होते हैं, इंटेस्टाइन होती है, small intestine, large intestine, spleen वगैरह, ये क्या होता है, कंटेंट, कंटेंट है एब्डोमेन के। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, इंग्वाइनल हर्निया में क्या होता है, जैसे कि आप इमेज वन में देखेंगे, इमेज वन में ये दोस्तों नॉर्मल कंडीशन है हमारे बॉडी की। ये जो एब्डोमिनल की लेयर है ये वाली, और ये हमारा इंटेस्टाइन का पार्ट है, ये हमारा इंटेस्टाइन का पार्ट है, और ये हमारा स्क्रोटम है, और ये टेस्टिकल है, हमारे स्क्रोटम का पार्ट है ये वाला पार्ट। तो अगर ये देखेंगे, ये जो वॉल है दोस्तों नॉर्मल केस में क्या है, मजबूत है, तो ये जो इंटेस्टाइन का पार्ट है वो इसके अंदर नहीं आ पाया। लेकिन अगर ये मसल्स वीक हो जाएँगे, अगर हम दूसरे केस में देखेंगे तो क्या होगा कि जो इंटेस्टाइन का पार्ट है वो प्रेशर पड़ने की वजह से ये जो मसल्स हैं वो वीक हो गई, जिसकी वजह से क्या हो गया, यहाँ पे होल क्रिएट हो गया, और ये जो इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट है, वो स्क्रोटम में आके फंस गया है। तो दोस्तों इस कंडीशन में क्या होगा कि आपको स्क्रोटम के एरिया पे पेन फील होगा और स्वेलिंग फील होगी और इरिटेशन फील होगी आपको। तो इसी केस को कहते हैं दोस्तों हर्निया। हर्निया क्या है? बेसिकली क्या है कि जो आपकी मसल्स हैं वो वीक हो जाती हैं। जैसे अगर आप एक एग्जांपल लें, अगर एक कमज़ोर दीवार है, अगर एक कमज़ोर दीवार है, अगर उसको नॉर्मली धक्का देंगे तो वो गिर जाएगी, लेकिन अगर वही दीवार अगर मजबूत होगी तो उसको बहुत ज़्यादा प्रेशर भी लगाएंगे तो भी वो जल्दी से नहीं गिरेगी। तो यही केस हर्निया में अगर हमारी मसल्स अगर वीक हो जाएंगी, कमज़ोर हो जाएंगी, तो क्या होगा, जब भी बॉडी का प्रेशर लगेगा, जैसे इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, जब भी हम खांसेंगे या फिर कुछ भी थक तेज़ी से सांस लेंगे जल्दी जल्दी, तो क्या होता है, एब्डोमिनल कैविटी पे प्रेशर पड़ता है, जिसकी वजह से क्या होता है, इंटेस्टाइन वगैरह क्या होता है, ये एडजस्ट होने की कोशिश करते हैं। एडजस्ट होने को तब तक नहीं मिलता जब तक ये जो एब्डोमिनल वॉल है ये अगर स्ट्रॉन्ग रहेगी तो ये इंटेस्टाइन कहीं पर भी नहीं जाएगी। जैसे आप दो नंबर में देखेंगे तो ये जो है एब्डोमिनल वॉल ये वीक होगी, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या हो गया, होल, और ये जो इंटेस्टाइन का जो पार्ट है वो स्क्रोटम में आके फंस गया है। दोस्तों कभी-कभी ये कंडीशन इमरजेंसी कंडीशन भी क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, केस नंबर थ्री में देखते हैं इंग्वाइनल हर्निया में। इसमें क्या हुआ दोस्तों, ये जो एब्डोमिनल वॉल है इसमें भी इसकी जो ऊपर ऊपर की जो मसल्स है वो वीक होगी, जिसकी वजह से ये आके कहाँ पे फंस गया, ये फंस, ये यहाँ पे जो सेमिनल वेसिकल्स आते हैं हमारे, जो स्पर्म आते हैं जिस ट्यूब के थ्रू, वहाँ पे आके फंस गया है। नीचे की जो मसल्स है, ये वाली मसल्स स्ट्रॉन्ग है, जिसकी वजह से ये नीचे स्क्रोटम में नहीं आया है, लेकिन ऊपर जो एब्डोमिनल कैविटी की जो वॉल थी वो वीक होने की वजह से ये इंटेस्टाइन का जो पार्ट है वो इसके अंदर आ गया। तो दोस्तों इसमें जो इसका रिपेयरिंग का, दोस्तों इसका प्रिवेंशन कुछ भी नहीं है। अगर आपको हर्निया हो गया है तो दोस्तों उसका कोई भी इलाज नहीं है, आप कुछ भी कैसे भी कर सकते हैं। लेकिन इसका एक जो इलाज है, सिंपल इलाज है हर्निया रिपेयर, जिसमें डॉक्टर क्या करता है कि एक मैश डाल देता है, यहाँ पे आपके मैश डाल देता है। जैसे आपके ये आपकी एब्डोमिनल कैविटी है, एब्डोमिनल वॉल है, अगर यहाँ से आपके इंटेस्टाइन आ रखी है ये अंदर, तो क्या करेगा, इसको इंटेस्टाइन को बाहर निकाल देगा, यहाँ से इंटेस्टाइन को बाहर खींच के ऊपर निकाल देगा, और इस पर क्या कर देगा दोस्तों, यहाँ पे क्या क्रिएट कर देगा, एक मैश बना देगा, जालीनुमा मैश बना देगा, जिससे क्या होगा कि ये वॉल यहाँ से होल जो है वो बंद हो जाएगा, यहाँ से, यहाँ से सॉरी, यहाँ से जो होल है दोस्तों ये होल बिल्कुल बंद हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि अगर आपको कोई प्रेशर भी लगेगा तो ये जल्दी से इसके अंदर एंटर नहीं कर पाएगा। तो हर्निया का दोस्तों एक ही इलाज है जो इसका है, वो है हर्निया रिपेयर, जिसमें कि मैश डाला जाता है। ठीक है दोस्तों, और ये दोनों सर्जरी से होता है, ओपन सर्जरी से भी इसको रिपेयर करा सकते हैं और लेप्रोस्कोपिक सर्जरी से भी रिपेयर करवा सकते हैं। दोस्तों ओपन सर्जरी और लेप्रोस्कोपिक सर्जरी में दोनों में डिफरेंस क्या है, हमने एक वीडियो डाला हुआ है, तो आप हमारे चैनल पर विजिट करके वो वीडियो देख सकते हैं डिटेल से। ठीक है दोस्तों, तो इंग्वाइनल हर्निया कहाँ पे होता है, ये ग्रोइन रीजन में होता है। हमारे जो ग्रोइन रीजन होता है मेल का, उस जगह पे ये इंग्वाइनल हर्निया होता है। ठीक है दोस्तों, अगर ग्रोइन रीजन का हर्निया है तो उसको बोला जाएगा इग्वाइनल हर्निया। ठीक है दोस्तों, तो इसमें ज़्यादा पेशेंट को इरिटेशन वगैरह ज़्यादा नहीं होती, लेकिन स्वेलिंग और पेन और डिस्कम्फर्ट पेशेंट को फील होता है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट दोस्तों जो है अम्बिलिकल हर्निया। अगर आप इमेज में देखेंगे तो ये आपके जो बेली यानी पेट है उसके बिल्कुल बीच का हिस्सा है, यानी जहाँ पे आपकी नाभि होती है वहाँ का हर्निया है। इसमें भी क्या हुआ कि आपकी कोई भी एब्डोमेन की मसल्स जो है वो वीक हुई, जिसकी वजह से बीच में होल होने की वजह से जो आपका इंटेस्टाइन का पार्ट है वो बाहर की तरफ आ गया, जिसकी वजह से यहाँ पे गोल गोल सिस्ट बन गई है, तो जो कि दिखने में बहुत ही अलग दिखाई दे रही है और बहुत ही अच्छा नहीं लग रहा है। इस कंडीशन में पेशेंट को इरिटेशन भी होती है, पेन भी होता है, कभी-कभी डिस्कम्फर्ट भी फील होता है पेश-, पेशेंट को। तो अम्बिलिकल हर्निया अगर होगा तो आपके जो नाभि का एरिया होता है, अगर उसके आसपास अगर ऐसी कुछ कंडीशन है, ऐसा कोई हर्निया है, तो उसको बोला जाता है अम्बिलिकल हर्निया। इसमें भी क्या होता है दोस्तों, a part of intestine and fluid from the abdomen comes through the muscles of abdominal wall. जो आपको एब्डोमिनल वॉल है, जो हमारा एब्डोमेन है, पेट है, तो इसकी भी तो दोस्तों स्किन की लेयर है, एब्डोमेन की लेयर है, ताकि कोई भी बॉडी पार्ट आसानी से बाहर नहीं आ सके। लेकिन अगर आपकी मसल्स जो है, एब्डोमेन की जो मसल्स हैं, वो अगर वीक हो जाएंगे तो दोस्तों ऐसा हर्निया देखने को मिल सकता है। हर्निया बेसिकली डिपेंड किस पे करता है कि आपके मसल्स पे। तो आप मसल्स को, जो आपकी वॉल है, उनको कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, एक्सरसाइज करके, योगा करके, इन सब कंडीशन से आप उसको प्रिवेंशन कर सकते हैं पहले से ही। हर्निया होने के बाद दोस्तों आपको ये रिपेयर कराना ही पड़ेगा। हालांकि ये कोई प्रॉब्लम नहीं करता है, लेकिन अगर आपको डिस्कम्फर्ट, पेन है, स्वेलिंग ज़्यादा है, तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करके इसको रिपेयर करवा सकते हैं। और दोस्तों बहुत लंबा सर्जरी नहीं है कोई ये, अगर आप ओपन करवाते हैं तो इसमें टाइम लग सकता है, लेकिन अगर लैप्रोस्कोपिक सर्जरी करवाते हैं तो ये आपका वन से टू डेज में आप हॉस्पिटल से घर वापस आ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट जो है वो एपिगैस्ट्रिक हर्निया है। दोस्तों एपिगैस्ट्रिक रीजन जो होता है हमारा, वो होता है जो आपके निपल्स होते हैं, मेल में निपल्स और फीमेल में ब्रेस्ट जो होता है उसके, और जो हमारा एब्डोमेन का पार्ट होता है उसके बीच का एरिया होता है दोस्तों एपिगैस्ट्रिक रीजन। स्टर्नम बोन, जिसको ब्रेस्ट बोन भी बोला जाता है, स्टर्नम बोन यानी जिसको ब्रेस्ट बोन भी बोला जाता है, उसके नीचे के अगर आपको हर्निया है तो उस हर्निया को बोला जाएगा दोस्तों एपिगैस्ट्रिक हर्निया। आपके स्टर्नम बोन यानी जिसको ब्रेस्ट बोन भी बोला जाता है, उस बोन के नीचे या फिर दोनों निपल्स के बीच में अगर आपको हर्निया है तो उस कंडीशन को बोला जाएगा एपिगैस्ट्रिक हर्निया। तो दोस्तों कंडीशन वही है सेम कि आपकी मसल्स वीक हो जाती हैं और जो इंटेस्टाइन का जो पार्ट है वो अगर कहीं पर भी आपके एब्डोमेन कहीं पर भी आपके मसल्स वीक हुई तो वो किसी भी पार्ट में बाहर की तरफ आ सकता है। तो एब्डोमेन की मसल्स वीक होने की वजह से किसी भी बॉडी का पार्ट की मसल्स वीक होने की वजह से हर्निया हो सकता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगर आप इस इमेज में देखेंगे तो ये अब मसल्स क्या होगी, वीक होगी, जिसकी वजह से क्या हो गया, अगर इंटेस्टाइन पे प्रेशर पड़ा होगा तो ये इंटेस्टाइन इसके पार कर गया दोस्तों प्रेशर से, क्योंकि ये मसल्स वीक है, ये इसको रोक नहीं पाई है ये ऐसे। तो इसको रिपेयर करते हैं तब क्या करते हैं कि यहाँ पे क्या कर देते हैं, एक मैश डाल देते हैं जिससे कि ये होल बंद हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो, तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी हर्निया के बारे में। कोई ऐसी इमरजेंसी कंडीशन नहीं आती, लेकिन दोस्तों कुछ केसेस में ऐसा होता है कि पेशेंट को इमरजेंसी कंडीशन क्रिएट हो जाती है जिसकी वजह से पेशेंट को जल्दी से हॉस्पिटल पहुंचने की नौबत आ जाती है। लेकिन ज़्यादातर केसेस में केसेस में इसमें क्या सिम्टम रहते हैं, सिर्फ एब्डोमेन पेन, सॉरी जहाँ पे आपको हर्निया है वहाँ पे आपको पेन रह सकता है, स्वेलिंग रह सकती है, डिस्कम्फर्ट रह सकता है। अगर बहुत ज़्यादा है तो आपको वोमिटिंग या फिर अनडाइजेशन की कंडीशन भी क्रिएट हो सकती है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे हर्निया के बारे में। ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो कर लें एंड चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों। Thank you.